नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका बिग ब्रेकिंग में खबरों के साथ मैं हूं रीनू यादव। सबसे पहले बात करेंगे Chhindwara को तोड़कर एक और जिला बनाने की तैयारी की जा रही है। राजस्व विभाग ने Chhindwara Collector को पत्र लिखा है, जहां पर Collector को पत्र लिखकर मंगवाया गया है प्रस्ताव। जुन्नारदेव विधानसभा को जिला बनाने की कवायद की जा रही है। बड़ी खबर आपको देना है, Chhindwara को तोड़कर एक और जिला बनाने की तैयारी हो रही है। राजस्व विभाग ने Chhindwara Collector को लिखा पत्र, Collector को पत्र लिखकर मंगवाया प्रस्ताव। जुन्नारदेव विधानसभा को जिला बनाने की कवायद हो रही है। अब देखना यह है कि ये पत्र लिखे जाने के बाद जो जुन्नारदेव विधानसभा को जिला बनाने की मांग हो रही है, कवायद हो रही है, ये कब तक पूरी हो पाती है, कब तक अपने मूल स्वरूप में आ पाती है। तो खबर Chhindwara से आपको दे रहे हैं, जहां पर जुन्नारदेव विधानसभा को जिला बनाने की कवायद की जा रही है और इसके चलते पत्र भी लिख दिया गया है। Chhindwara को तोड़कर एक और जिला बनाने की तैयारी, राजस्व विभाग ने Chhindwara Collector को लिखा पत्र, Collector को पत्र लिखकर मंगवाया प्रस्ताव और प्रस्ताव के माध्यम से जो जुन्नारदेव विधानसभा है इसे जिला बनाने की कवायद साफ तौर पर हो रही है। और संवाददाता शैलेंद्र भदौरिया जुड़ गए। शैलेंद्र, जुन्नारदेव विधानसभा को अलग से जिला बनाने की बात कही जा रही है, अब पहले भी ऐसी मांगे उठती आई थी, अब पत्र भी एक लिखा गया है इसके लिए।
बिल्कुल बिल्कुल आपने ठीक कहा। जिस तरीके से लगातार जो है मध्य प्रदेश के अलग अलग हिस्सों से छोटे छोटे जिले बनाए जाने की मांग उठाई जा रही है, उसी कड़ी में Chhindwara के जुन्नारदेव से लगातार इस मांग को उठाया जा रहा था कि जुन्नारदेव को सेपरेट जो है वो जिला बना दिया जाए और उसको लेकर अब राजस्व विभाग की तरफ से Collector को पत्र लिखा गया है और उनसे एक प्रस्ताव मांगा है कि जुन्नार विधानसभा क्षेत्र को एक अलग जिला बना दिया जाए। इस तरह का प्रस्ताव मांगा गया है। यदि ये प्रस्ताव वहां से आता है और कैबिनेट को मंजूरी मिलती है तो मध्य प्रदेश का जो 56वां जिला होगा, क्योंकि अब तक देखिए मध्य प्रदेश में 55 जिले बन चुके हैं। मैं आपको बता दूं कि 2023 के विधानसभा चुनाव के ठीक पहले सरकार ने Chhindwara से तोड़कर पांढुर्णा को एक नया जिला बनाया था। सौसर और पांढुर्णा दो विधानसभा मिलाकर एक नया जिला बना था और ऐसे में अब Chhindwara को एक और हिस्से में बांटने का जो मांग है वो लगातार हो रही थी, तो ऐसे में हो सकता है कि जल्द ही इस प्रस्ताव पर भी मोहर लग जाए। इसके अलावा भी मध्य प्रदेश के अलग अलग हिस्सों से लगातार इस तरह की मांगें जो है वो लगातार उठ भी रही है कि जो है वो जिला बनाया जाए। शिवपुरी के अगर मैं पिछोर तहसील की बात करूं तो वहां से भी जो है वो लगातार मांग भी उठ रही है। सरकार के तमाम जो नेता वहां प्रचार अभियान के दौरान पहुंचे थे उन्होंने भी पिछोर को जिला बनाने की बात कही थी। इसके अलावा और भी कुछ इलाके हैं जहां जिला बनाने की मांग लगातार की जा रही है। देखिए, मध्य प्रदेश सरकार जो है वो लगातार मध्य प्रदेश के जिलों में बढ़ोतरी करती जा रही है। पिछले 1 से 1.5 साल में लगभग 4 से 5 नए जिले सामने आए हैं, तो ऐसे में पूरी उम्मीद है कि आने वाले समय में ये जब प्रस्ताव मध्य प्रदेश सरकार को मिलेगा तो निश्चित तौर पर कैबिनेट में इसको मंजूरी मिलेगी और उसके बाद मध्य प्रदेश का 56वां जिला यानी जुन्नारदेव जो है वो अस्तित्व में आ जाएगा।
जी
जी।
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका जानकारी के लिए शैलेंद्र। तो इस तरीके से आप देखिए जुन्नारदेव कब तक ये पूरा प्रोसेस होता है, कब तक ये अपने मूल स्वरूप में आता है ये देखना होगा। बहुत शुक्रिया आपका शैलेंद्र तमाम जानकारी साझा करने के लिए। खबर इंदौर से है, जहां पर गलत आईडी देकर होटल में रुका युवक, बजरंग दल कार्यकर्ताओं ने हंगामा कर दिया और दोस्त की आईडी पर फारूक खान रुका हुआ था। दूसरे धर्म की महिला के साथ ये फारूक खान होटल में रुका हुआ था। रीवा का रहने वाला बताया जा रहा है फारूक खान। जांच में जुटी विजयनगर थाना पुलिस। बड़ी खबर आपको दे रहे हैं इंदौर से, जहां पर गलत आईडी पर होटल में रुका युवक, बजरंग दल कार्यकर्ताओं ने किया हंगामा। दोस्त की आईडी पर फारूक खान रुका था। दूसरे धर्म की महिला के साथ फारूक खान रुका हुआ था। रीवा का रहने वाला फारूक खान बताया जा रहा है। जांच में जुटी विजयनगर थाना पुलिस। तो आप ये देखिए, इस युवक को जिसे आप देख रहे हैं टीवी स्क्रीन पर, दरअसल ये एक दूसरे धर्म की महिला के साथ रुका हुआ था एक होटल में। रीवा का रहने वाला ये युवक बताया जा रहा है और इसने अपना नाम छुपाकर दोस्त की आईडी पर होटल में गया था और जब बजरंग दल के कार्यकर्ताओं को इस बात की जानकारी लगी, हंगामा हुआ। होटल से इस फारूक खान के युवक को बुलाया गया बाहर और संवाददाता मिथिलेश गुप्ता जुड़ गए। मिथिलेश, ये पूरा मामला बताइए, गलत आईडी देकर होटल में रुका था युवक, किस महिला के साथ रुका था, क्यों यहां पर पहुंचा हुआ था और इसने अपनी आईडी क्यों छुपा रखी थी, तमाम बातें, क्या है पूरा मामला?
देखिए, ये जो पूरी घटनाक्रम है वो विजयनगर थाना क्षेत्र का है। विजयनगर थाना क्षेत्र के एक होटल में देर रात तक हंगामा चलता रहा। बजरंग दल को सूचना मिली थी कि एक मुस्लिम युवक जो है हिंदू लड़की के साथ में होटल में रुका हुआ है और उसने नाम बदल कर उस होटल में कमरा बुक किया है। जब बजरंग दल के कार्यकर्ता वहां पे पहुंचते हैं तो जिस कमरे में वो मुस्लिम युवक रुका हुआ था सीधा उस कमरे में पहुंचते हैं और उसे उस कमरे से बाहर बुलाते हैं। उसके साथ उस वक्त बजरंग दल कार्यकर्ता मारपीट भी करते हैं और उसकी वजह सामने आई कि जब पहले नाम पूछा गया तो उसने अपना नाम हिंदू ब्रजेश बताया और ब्रजेश नाम की आईडी कार्ड ही उसने होटल में दी थी। जब उससे सख्ती से पूछताछ की गई तो उसने बताया कि वो मूल रूप से रीवा का रहने वाला है और उसका नाम ब्रजेश नहीं फारूक खान है और उसने नाम छुपा कर, नाम बदल कर होटल में रूम बुक किया था और जिस युवती के साथ, जिस महिला के साथ वो रुका हुआ था वो हिंदू महिला है और शादीशुदा महिला है। और पूरे मामले में बजरंग दल ने उससे सख्ती से पूछताछ करने के बाद उसे ले जाके पुलिस के हवाले कर दिया, पुलिस को सुपुर्द कर दिया। विजयनगर पुलिस ने पूरे मामले में प्रतिबंधात्मक धाराओं में केस दर्ज किया, लेकिन बजरंग दल का पूरे मामले में कहना है कि उसने आईडी कार्ड दूसरे नाम की लगाई, यानी ये भी धोखाधड़ी का मामला है और कहीं ना कहीं से उसने नाम बदलकर लड़की से दोस्ती की थी, हिंदू धर्म की लड़की से, तो लव जिहाद का केस यानी धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम के तहत भी ये केस दर्ज हो। पुलिस ने पूरे मामले में कहा है कि जांच चल रही है, जांच में जो भी तथ्य सामने आएंगे, लड़की का जो महिला वहां पे थी उनके जो भी स्टेटमेंट आएंगे उस स्टेटमेंट के आधार पर पुलिस धाराएं बढ़ा सकती है। तो फिलहाल जांच की बात कही जा रही है, लेकिन इंदौर से बड़ा मामला सामने आया जहां पे फारूक ब्रजेश बनकर होटल में रुका और उसके साथ में हिंदू धर्म की युवती रुकी हुई थी और जिसके बाद बजरंग दल कार्यकर्ताओं ने देर रात होटल में जमकर हंगामा मचाया और उसके बाद उसे पुलिस के सुपुर्द कर दिया।
जी बिल्कुल मिथिलेश, बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी साझा करने के लिए। तो अब देर रात तक काफी हंगामा हुआ और फारूक खान नाम के युवक को पकड़ लिया गया और पुलिस के हवाले कर दिया गया है। कई धाराओं में मामला दर्ज किया गया है। जांजगीर चांपा से खबर है, जहां अस्पताल में 28 दिन इलाज के बाद सीएएफ जवान की मौत हो गई है। 27 जून को जवान ने खुद को गोली मार ली थी। सीएफ कैंप रामपुर में 15वीं डी कंपनी में जवान था तैनात और इलाज के लिए बीजापुर अस्पताल में भर्ती किया गया था। बड़ी खबर है जांजगीर चांपा से, जहां पर अस्पताल में 28 दिन इलाज के बाद सीएएफ जवान की मौत का मामला। अब 27 जून को जवान ने खुद को गोली मार ली थी। अब इस पूरे मामले की जांच लगातार की जा रही थी। आखिरकार ऐसा क्या हुआ कि जवान ने खुद को गोली मार ली और काफी गंभीर हालत में हॉस्पिटल में इलाज चल रहा था। सीएफ कैंप रामपुर में 15वीं डी कंपनी के में तैनात था जवान। संवाददाता कैलाश कश्यप जुड़ गए हैं। कैलाश, बहुत ही दुखद ये जानकारी कि सीएफ जवान के इलाज के दौरान मौत हो गई।
कैंप रामपुर में तैनात मनोज दिनकर नामक एक जवान ने 27 जून को खुद को गोली मार ली थी और बेहतर इलाज के लिए उसको बीजापुर अस्पताल में भर्ती कराया गया था। 28 दिन इलाज के बाद उस जवान की मौत हो गई। यह दर्दनाक है। पामगढ़ क्षेत्र के भुईगांव के जवान है जो आज अंतिम संस्कार के लिए जवान का जब शव यहाँ पहुंचा तो गांव में और क्षेत्र में पूरी तरह से गमगीन माहौल बन गया है। और दुखद घटना है कि ये जो है कैंप रामपुर में 15 बटालियन में जो पदस्थ जवान थे वो उन्होंने खुद को गोली मार दी थी। इसकी पुष्टि जो है सहायक सेनानी 15 बटालियन बीजापुर डीपी बड़ा ने जो है इस घटना की पुष्टि की थी। और यह दुखद घटना है, साथ में उनकी पत्नी और उनके भाई के साथ साथ पूरे परिवार को वो छोड़कर चला गया। आज 28 दिन इलाज के बाद भी जवान नहीं बच पाया।
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका कैलाश जानकारी के लिए। तो काफी दुखद ये पूरा घटनाक्रम है और जवान की मृत्यु हो गई है, पूरे परिवार में शोक की लहर। 28 दिन इलाज के बाद जवान ने दम तोड़ दिया। मुरैना में एम्बुलेंस में चल रही सवारियां, एम्बुलेंस में सवारियां ढोते वीडियो सामने आ रहा है। एम्बुलेंस में चालक भरकर सवारियां लेकर जाते हैं। ज्वारा रोड का ये वीडियो बताया जा रहा है। मरीजों को एम्बुलेंस नहीं मिल पाती है, प्रशासन ने जांच के आदेश दिए हैं। आप ये देखिए, लगातार ऐसी खबरें सामने आती है जब मरीजों को एम्बुलेंस नहीं मिल पाती है, वो काफी मशक्कत करके हॉस्पिटल तक का सफर तय कर पाते हैं। लेकिन यहां पर देखिए, ये नजारा है मुरैना का, जहां पर एम्बुलेंस से सवारियां ढोई जा रही हैं और इसका वीडियो सामने आया है। दरअसल ये युवक जो एम्बुलेंस चलाते हैं, ये सवारियों से पैसा ले लेते हैं और उन्हें उनके गंतव्य तक छोड़ देते हैं। अब बड़ा सवाल ये है कि एम्बुलेंस क्या मरीज ढोने के लिए है, मरीजों को अस्पताल पहुंचाने के लिए इमरजेंसी में, या फिर सवारी ढोने के लिए है। अब वीडियो सामने आने के बाद जांच की बात कही जा रही है।
इंदौर से खबर है, जहां महिला कांग्रेस का प्रदर्शन, bjp पार्षद पर रेप केस में प्रदर्शन किया जा रहा है। कार्यकर्ताओं ने bjp पार्षद का पुतला जलाया। आरोपी पार्षद नितिन शर्मा के इस्तीफे की मांग की गई है। बड़ी खबर इंदौर से आपको दे रहे हैं, जहां पर महिला कांग्रेस का जोरदार प्रदर्शन देखने को मिल रहा है, जहां पर bjp पार्षद पर रेप का केस में प्रदर्शन किया गया। कार्यकर्ताओं ने bjp पार्षद का पुतला जलाया। आरोपी पार्षद नितिन शर्मा के इस्तीफे की भी मांग की गई है। बड़ी खबर आपको दे रहे हैं इंदौर से। तो देखिए, हाय हाय के नारे लगाए जा रहे हैं। दरअसल bjp पार्षद पर रेप केस में प्रदर्शन किया जा रहा है। आरोपी पार्षद के खिलाफ ये प्रदर्शन कांग्रेस, महिला कांग्रेस ने किया है। तो महिला कांग्रेस के प्रदर्शन की तस्वीरें आप देख रहे हैं। इंदौर का पूरा मामला है, एक्सक्लूसिव तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, जहां पर कार्यकर्ताओं ने bjp पार्षद का पुतला जलाया। और संवाददाता मिथिलेश जुड़ गए। मिथिलेश, पूरा मामला बताइए। महिला कांग्रेस पुतला दहन कर रही है, हाय हाय के नारे लगा रही हैं।
देखिए, पूरे मामले में आज कांग्रेस, महिला कांग्रेस ने एक बड़ा प्रदर्शन किया है और पुतला जिसका जलाया वो bjp के पार्षद हैं नितिन शर्मा और नितिन उर्फ शालू शर्मा। द्वारकापुरी थाने में कल ही एक दुष्कर्म का केस पार्षद के ऊपर दर्ज हुआ था और पूरा जो मामला सामने आया था कि एक महिला को लोन चुकाना था और लोन की जो किस्त नहीं भर पाए थे उसके लिए पार्षद से पैसे लिए थे और पैसे जब लिए गए थे तो पैसे वापस नहीं कर पा रही थी, मजबूरी थी। उस मजबूरी का फायदा उठाकर शारीरिक संबंध बनाने के महिला के द्वारा आरोप लगाए गए और कई एक बार नहीं कई बार शारीरिक संबंध बनाए गए। दूसरे जो उनके पुरुष दोस्त थे उनसे दोस्ती भी तुड़वा दी गई थी और लगातार उन्हें परेशान किया जा रहा था। पूरे मामले में गंभीरता से जांच की गई। बड़े अधिकारियों के मामले में जब ये पूरा मामला पहुंचा तो बड़े अधिकारियों के निर्देश में, इसमें उच्च अधिकारियों के निर्देश में इसमें द्वारकापुरी थाने में कल एफआईआर दर्ज हुई और आज इसी मांग को लेकर पहुंची महिला कांग्रेस की सबसे पहले महापौर इस पार्षद को जो है, जो परिषद है उससे बाहर करे, निष्कासित करे, यानी जो पार्षद है उन्हें नगर निगम से बाहर कर दिया जाए। और अपनी मांग करते हुए पार्षद का पुतला दहन भी किया गया। राजवाड़ा में करीब आधे घंटे तक ये हंगामा चलता रहा और महिला कांग्रेस के द्वारा ये पूरा जो है धरना प्रदर्शन का कार्यक्रम किया गया।
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका जानकारी के लिए मिथिलेश। तो महिला कांग्रेस के द्वारा ये प्रदर्शन किया गया है और दरअसल महिला कांग्रेस ने आरोपी पार्षद नितिन के खिलाफ ये हंगामा किया है और उचित कार्रवाई की मांग की गई है। खबर दुर्ग से, जहां पर भिलाई में एनआईए की दबिश दी गई है। एनजीओ संचालक कला दास डहरिया के निवास पर दबिश दी गई। 6 से ज्यादा अधिकारी दबिश में शामिल रहे। नक्सलियों से साठगांठ के शक पर दबिश दी गई। Laptop, pen drive, mobile phone जब्त किया गया। एसपी जितेंद्र शुक्ला ने की एनआईए दबिश की पुष्टि। बड़ी खबर आपको दे रहे हैं दुर्ग से, जहां पर भिलाई में एनआईए ने दबिश दी है। एनजीओ संचालक कलादास डहरिया के निवास पर दबिश दी गई। 6 से ज्यादा अधिकारी दबिश में शामिल रहे। नक्सलियों से साठगांठ के शक पर दबिश दी गई है।
और संवाददाता मिथिलेश ठाकुर जुड़ गए। मिथिलेश, भिलाई में एनआईए की दबिश, जहां पर एनजीओ संचालक कलादास डहरिया के निवास पर दबिश दी गई है, क्या कौन सा शक था, क्या कोई सूचना मिली थी?
देखिए, एनआईए को ये संभवतः ये सूचना मिली है कि जो कलादास है उनसे जो संपर्क है वो नक्सलियों से है, इसी वजह से भी यहाँ पर पहुंचे हुए थे। आज सुबह ही की दबिश दी गई है, बड़ी संख्या में यहाँ पर तैनात रहा है, एनआईए के अधिकारी यहाँ पर मौजूद रहे हैं, पुलिस का बल भी तैनात रहा है और उस दौरान यहाँ इन लोगों ने ये छानबीन की है और पेन ड्राइव, लैपटॉप और मोबाइल तीनों को जब्त किया है। लगातार इस तरह की सूचना संभवतः एनआईए को प्राप्त हो रही थी और यही वजह थी कि आज जो है वो सुबह दिल्ली से आई टीम ने जामुल क्षेत्र में दबिश दी और यहाँ पर जो एनजीओ के संचालन करते हैं उनके यहाँ पर ये दबिश दी गई है। पूरे मामले में जानकारी अधिकृत रूप से नहीं दी गई है, लेकिन ये अनुमान लगाया जा रहा है कि जिस तरह से ये नक्सलियों के साठगांठ के संबंध में ये चर्चा की जा रही है, तो एनआईए जब इसकी अधिकृत जानकारी देगा तो पूरे मामले की और जानकारी प्राप्त होगी कि आखिरकार इनका किस तरह से संबंध रहा है, क्या है। तो अभी फिलहाल जांच जारी है और देखने वाली बात ये होगी कि आने वाले समय में किस तरह की ये बातें कही जाती है इस मामले में।
तो जांच के दौरान क्या कुछ अभी जानकारी मिल पाई है कि जांच में कुछ खुलासा हुआ हो या फिर इनकी ऐसी कोई कामकाज हो जो कि काफी संदिग्ध समझ में आते हो, इनका कारोबार क्या है, काम क्या है, बिजनेस क्या है?
हाँ, देखिए, ये पूरा मामला जो है ये एनजीओ संचालक है, इनको अलग अलग जगह से फंडिंग होती है और ये मजदूर नेता भी कहलाते हैं और इनके जो एनजीओ है उस मजदूरों के हितों में के लिए काम करता है।
हाँ
तो यहाँ से कोई संबंधित है इनकी फंडिंग को लेकर भी ये जानकारी जुटाई जा रही है और ये किस तरह के नेता है, कहाँ कहाँ से, क्योंकि मजदूर नेता इनके कई जगह से संपर्क होते हैं, तो संभवतः यही एक अनुमान लगाया जा रहा हो कि इनके हो सकता है कि इनके नक्सलियों से साठगांठ रहे हो, क्योंकि इसके पूर्व भी जिस तरह से जिस क्षेत्र में आज ये दबिश दी गई है वहां से नक्सलियों के कुछ संपर्क वाले लोग भी पहले पकड़े जा चुके हैं। तो ये इनसे ये भी पूछताछ की जा रही है कि उनसे किस तरह के संबंध है, किस तरह की फंडिंग होती है इनको। तो अभी जब एनआईए इस पूरे मामले में अधिकृत जानकारी देगा बहुत कुछ स्पष्ट हो पाएगा कि आखिरकार इनका किस किस तरह से संबंध है, कहाँ कहाँ से इनकी फंडिंग थी।
जी
चूंकि अभी तो ये प्राथमिक स्तर पर ही है कि अभी ये जांच की जा रही है और फिर जांच होगी, जिस तरह से बताया जा रहा है कि लैपटॉप और पेन ड्राइव और मोबाइल फोन, इन तमाम चीज की तकनीकी जांच की जाएगी तो शायद और भी बातें सामने आ पाएंगी। जी।
ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका मिथिलेश तमाम जानकारी के लिए। धमतरी में अनशन पर बैठे युवकों की तबीयत अचानक से बिगड़ गई। आमरण अनशन पर बैठे दो युवकों की तबीयत खराब हो गई। एम्बुलेंस से दोनों युवकों को भेजा गया अस्पताल। 4 दिनों से गांधी मैदान में ये आमरण अनशन कर रहे थे। नौकरी से हटाने के विरोध में ये कर रहे थे अनशन। शराब की दुकान में गार्ड और सुपरवाइजर की नौकरी करते थे, लेकिन इन्हें हटा दिया गया और उसके चलते ये आमरण अनशन पर बैठ गए, जिससे इनकी तबीयत खराब हो गई और इन्हें तुरंत यहां से हॉस्पिटल ले जाया गया। धमतरी का पूरा मामला है। संवाददाता अभिषेक पांडे जुड़ गए। अभिषेक, पूरा मामला बताइए, अनशन पर बैठे युवकों की अचानक से तबीयत खराब हो गई।
रेणु देखिए, ये लोग शराब दुकान में काम करने वाले कर्मचारी हैं और 3 महीने पहले इनके खिलाफ दुकान में गड़बड़ी के आरोप लगे थे और जिसके बाद इन्हें काम से हटा दिया गया था। उस मामले की पूरी जांच हुई थी और उस जांच में ये पाया गया कि ये सारे जो लोग हैं आरोपी थे वो दोष मुक्त पाए गए, कोई गड़बड़ी इनके द्वारा करना गया नहीं पाया गया। उसके बाद अब ये मांग कर रहे हैं कि अगर इन्हें कोई काम मतलब दोष कुछ नहीं है तो इनका नौकरी वापस मिलनी चाहिए, लेकिन वो नौकरी इन्हें वापस नहीं मिल पा रही है और इसीलिए उसके विरोध के लिए ये लोग पिछले 4 दिन से आमरण अनशन पर थे। आज सुबह इनमें से 3 की तबीयत बिगड़ने लगी और 2 तो इनमें से बेहोश ही हो गए, जिसे तत्काल फिर जो पुलिस है और तहसीलदार है इनके निरीक्षण में निर्देश पर एम्बुलेंस बुलाकर जिला अस्पताल भिजवाया गया है। जी रेणु।
जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका अभिषेक तमाम जानकारी के लिए। रायसेन से खबर है, जहां चलती वैन में अचानक से आग लग गई। वैन सवारों की सूझबूझ से बड़ा हादसा टला। दमकल ने आग पर काबू पा लिया। भानपुर से सिलवानी जा रहे थे वैन सवार, बच्ची का इलाज कराने जा रहे थे सवार। वैन में आग लगने का कारण साफ नहीं हुआ है। बड़ी खबर रायसेन से है, जहां पर चलती वैन में अचानक से आग लग गई। वैन सवारों की सूझबूझ से बड़ा हादसा टला। दमकल ने आग पर काबू पा लिया। भानपुर से सिलवानी जा रहे थे वैन सवार, बच्ची का इलाज कराने वैन सवार जा रहे थे। वैन में आग लगने का कारण स्पष्ट नहीं है। तो देखिए, चलती वैन में अचानक से आग लग गई थी और हालांकि इसे बुझा लिया गया। गनीमत ये रही कि कोई जनहानि नहीं हुई, ना ही कोई इसमें झुलसा है और समय रहते इस वैन में लगी आग को बुझा लिया गया। लेकिन जब तक आग को बुझाया जाता तब तक वैन पूरी जलकर खाक हो चुकी थी। गनीमत ये रही कि इसमें कोई बहुत बड़ा हादसा नहीं हुआ। छतरपुर की धसान नदी में अचानक से बाढ़ जैसे हालात बन गए हैं। बांध सुजारा बांध के 12 गेट खुलने से नदी में उफान आ गया है। धसान नदी का डूबा पुल, ऊपर से पानी बह रहा है। टीकमगढ़ को जोड़ने वाला पुल डूब गया। पुल के दोनों तरफ लोग फंस गए हैं। प्रशासन ने बाढ़ का अलर्ट भी जारी कर दिया है। बड़ी खबर है छतरपुर की, धसान नदी में अचानक से बाढ़ आ गई और बांध सुजारा बांध के 12 गेट खुलने से नदी में आया उफान। धसान नदी का पुल ऊपर से बह रहा है पानी। और ये देखिए, टीकमगढ़ को जोड़ने वाला जो पुल है वहां दोनों तरफ लंबा जाम लग चुका है। लोग रास्ता पार नहीं कर पा रहे, पुल पार नहीं कर पा रहे हैं और प्रशासन ने बाढ़ का अलर्ट भी जारी किया है। लोग पुल के दोनों तरफ फंस गए हैं। और अब देखिए, लापरवाही की तस्वीरें दमोह से आ रही हैं, जहां पर जान जोखिम में डालकर नाला पार करते हुए लोग नजर आ रहे हैं। उफनते नदी नाले को पार कर रहे स्कूली बच्चे।
मड़ियादो के बमनी नाले को पार कर रहे लोग, सुरक्षा के इंतजामों की पोल खुलती हुई नजर आई है। बड़ी खबर है दमोह से, जहां पर लापरवाही की तस्वीर सामने आई। जान जोखिम में डालकर नाला पार कर रहे लोग, उफनते नदी नाले को पार कर स्कूली बच्चे जाते हुए नजर आ रहे हैं। मड़ियादो के बमनी नाले को पार करते हुए लोग नजर आए। सुरक्षा के इंतजामों की पोल खुलती हुई भी यहां पर साफ तौर पर देखी जा सकती है। और खबर मुरैना से, जहां कुआरी नदी में आया पानी, तेज बहाव के साथ रपटे पर बह रहा पानी। लापरवाही में रपटे से निकल रहे लोग, कभी भी बड़ा हादसा हो सकता है। रपटा के ऊपर से 2 फीट ऊपर पानी बह रहा है। बागचीनी गांव का ये पूरा मामला बताया गया है। तो खबर मुरैना से है, जहां पर कुआरी नदी में पानी आ गया है, तेज बहाव के साथ रपटे पर पानी बह रहा है। लापरवाही में रपटे से निकल रहे लोग, कभी भी बड़ा हादसा हो सकता है। रपटा के ऊपर से पानी बह रहा है, रपटा के ऊपर से 2 फीट ऊपर पानी बह रहा है। बागचीनी गांव का ये पूरा मामला बताया गया है। टीकमगढ़ में टूटी हरपुरा नहर, नहर टूटने से खेतों में भरा पानी। 44 करोड़ की लागत से नहर बनी थी, पहले भी टूट चुकी है हरपुरा नहर। और आप ये देखिए, नहर टूटने की वजह से जो खेत है उनमें पूरा पानी भर चुका है और इसके चलते किसानों को भारी नुकसान की बात कही जा रही है। तकरीबन 44 करोड़ की लागत से इस नहर का निर्माण किया गया था। ज्यादा वक्त भी नहीं हुआ था, तकरीबन 7 से 8 साल हुए थे इसको। पहले भी नहर टूट चुकी थी, ऐसे ही हालात बने थे, दोबारा इसका निर्माण कराया गया। लेकिन उसके बावजूद आप ये देखिए कि मानसून आया और कुछ ही दिन की बारिश झेल नहीं पाया नहर, और बारिश का पानी इकट्ठा होने के बाद नहर टूट गई और पूरा पानी लोगों के, किसानों के खेतों में जा भरा। खबर सीधी से है, जहां पर थोड़ी ही बारिश में भ्रष्टाचार की पोल खुलती हुई नजर आई है। जी हां, करोड़ों की लागत से बना बिजली सब स्टेशन धराशायी हो गया। सब स्टेशन का बाउंड्री वॉल यहां पर टूट गया और आप ये देखिए कि बिजली सब स्टेशन धराशायी हुआ, ये तस्वीरें आपके सामने हैं। थोड़ी ही बरसात में भ्रष्टाचार की पोल खुलती हुई तस्वीर सामने आई है। सब स्टेशन का बाउंड्री वॉल गेट सड़क बह गया। बाहरी थाना क्षेत्र के अमरपुरा गांव का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। बड़ी खबर है सीधी से, थोड़ी ही बारिश और भ्रष्टाचार की पोल खुलती हुई नजर आई। टीवी स्क्रीन पर जो तस्वीर आप देख पा रहे हैं, इससे ये समझा जा सकता है कि आखिरकार किस तरीके का गुणवत्ता विहीन काम हुआ है। करोड़ों की लागत से बिजली सब स्टेशन बनाया गया था, जो कि पूरी तरीके से धराशायी हो चुका है। बाउंड्री वॉल गेट सड़क बह गया। बहरी थाना क्षेत्र के अमरपुरा गांव का ये पूरा मामला बताया गया है।
पूरे देश में मानसून जमकर बरस रहा है। मौसम विभाग ने आज भी दिल्ली एनसीआर समेत 12 राज्यों में बारिश का अलर्ट जारी किया है, जिसमें मौसम विभाग की तरफ से मुंबई और मध्य प्रदेश के लिए बारिश का रेड अलर्ट जारी किया गया है और उसके अलावा यूपी, उत्तराखंड, गुजरात में बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी हुआ है। मौसम विभाग के मुताबिक 25 जुलाई तक देश के कई राज्यों में भारी बारिश से लेकर मध्यम बारिश की चेतावनी भी जारी कर दी गई है और अब तक हुई बारिश की वजह से देश के 18 राज्यों में बाढ़ जैसे हालात बन चुके हैं। बड़ी खबर है जहां पूरे देश में मानसून जमकर बरस रहा है। मौसम विभाग ने आज भी दिल्ली एनसीआर समेत 12 राज्यों में बारिश का अलर्ट जारी कर दिया है, जिसमें मौसम विभाग की तरफ से मुंबई और मध्य प्रदेश के लिए बारिश का रेड अलर्ट जारी हुआ है। इसके अलावा यूपी, उत्तराखंड, गुजरात में बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी हुआ। मौसम विभाग के मुताबिक 25 जुलाई तक देश के कई राज्यों में भारी बारिश से लेकर मध्यम बारिश की चेतावनी जारी की गई है। वहीं गुजरात में भारी बारिश का असर देखने को मिल रहा है, उससे ज्यादातर जिलों में दिखने लगा है और आधे से ज्यादा राज्य बाढ़ से प्रभावित है। गुजरात के लोगों के लिए एक तरफ बारिश आफत बनी हुई है, वहीं दूसरी तरफ लगातार हो रही बारिश की वजह से शहरों में हो रहा जल जमाव दूसरी बड़ी मुश्किल बन चुका है। दरअसल अलग अलग जिलों में सामने आई तस्वीरों में ज्यादातर शहर जल जमाव से जूझते हुए नजर आ रहे हैं। सूरत हो, भरूच हो, वडोदरा, जूनागढ़, वलसाड और चाहे आड़ंतु, ये तमाम जगह बारिश की चपेट में है। जल जमाव की स्थिति यहां पर बनी हुई है और बारिश का पानी भर जाने की वजह से लोगों का जीना मुश्किल हो रहा है, रास्तों से निकलना मुश्किल हो रहा है, यहां तक कि घरों में रहना भी उनके लिए एक बहुत बड़ी समस्या बन चुका है, क्योंकि बारिश का पानी लोगों के घरों तक भी भर रहा है। गुजरात के वडोदरा में भीषण बारिश और जल जमाव की ऐसी तस्वीरें सामने आई हैं जिन्हें देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि वहां लोग किस तरीके से मुश्किलों का सामना कर रहे हैं। एक तस्वीर में जल भराव की वजह से अस्पताल में फंसे नवजात को परिजन भीषण बारिश के बीच दूसरे अस्पताल ले जाते हुए नजर आ रहे हैं और इस दौरान वो लोग नवजात को पानी से बचाने के लिए पन्ने और छाते का इस्तेमाल करते हुए दिखाई दिए। यानी एक तरफ जल भराव ने लोगों की मुश्किल बढ़ाई तो दूसरी तरफ चरमराई व्यवस्थाओं की लोगों की चुनौती बन गई। और चलिए सीधे रुख करेंगे मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय क्या कुछ कहते हैं, सुनते हैं।
कार्बन उत्सर्जन से मुक्त करने की दिशा में एकजुट प्रयास करेंगे। हमारी एकजुटता से हम स्वस्थ प्रतिस्पर्धात्मक वातावरण का निर्माण करते हुए मिलजुल कर विकास करेंगे। मैं पुनः इस समिट में मुझे बुलाने के लिए CII का बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हुए और ये समिट ग्रीन स्टील उत्पादन के क्षेत्र में एक मील का पत्थर साबित होगा, ऐसा विश्वास करते हुए अपनी बात समाप्त करता हूं। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
और इसी के साथ खबरों में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए News18 MP Chhattisgarh. नमस्कार।